विभव कुमार जी ने आज दिल्ली पुलीस के पास स्वाती मालिवाल जी के खिलाफ अपनी कम्प्लेंट बज़ की है और उस कम्प्लेंट में उन्होंने तेरा मई को हुए सीक्वेंस अफ इवेंट्स को बहुत सपश्ट तौर से रखा हैं तेरा मई की सुबह स्वाती मालिवाल जी बिना किसी अपॉइंट्मेंट के सीम आवास पहुंची जब उन्हें सिक्योरिटी पर सिक्योरिटी द्वारा गेट पर पूछा गया उनकी आइडेंटिटी पूछी गई वो किसलिए आई है पूछा गया तो उन्होंने बताया कि मेर मुख्यमंत्री जी के साथ अपॉइंट्मेंट है जब सिक्योरिटी गार्ड्स ने आफिस में क्रॉस चेक किया तो उन्हें पता चला कि कोई अपॉइंट्मेंट नहीं है और स्वाती मालिवाल जी को गेट पर रोका गया लेकिन वहां पर भी उन्होंने पुलीस वालों को कहा कि मैं राज्यसभा की सांसद हूं मुझे रोकोगे तो मेरे पास पावर है तुम्हारी नौकरी ले लेने की और वो पुलीस वालों से जगला करकर और वो सीएम आवास में जो सीएम रेजिदेंस का कैंपस है उसके अंदर फुस्कित सेक्योरिटी उन्हें फिर से कहा कि आपके पास अपॉइंटमेंट नहीं है आप सीएम आवास में नहीं जा सकती है और वो उन्हें सीएम रेजिदेंस के वेटिंग रूम में जो वेटिंग रूम सीएम के रेजिदेंस के में बिल्दिंग जहां पे वो रहते हैं उससे बाहर है वहां पर लेके गए वहां पर बैठाया, उनको फिर से बताया गया आपके पास अपॉइंटमेंट आज नहीं, वेटिंग रूम में बैठने के कुछ देर बार वो जोर जबरदस्ती करकर सी एम रेजिदेंस के में बिल्डिंग में जहां पर मुख्यमंत्री और उनका परिवार रहता है, उस बिल्डिंग के अंदर घुज गई और वहां पर ड्रॉइंग रूम में जाकर बैठ गई, वहां पर उन्होंने कहा के सी एम को बुलाओ, अभी बुलाओ, मुझे अभी मिल तरीका होता है, क्या उन्हें पता नहीं है, कि मुख्यमंत्री की कई शेडूल बिजी होते हैं, जरूरी नहीं है कि वह उपलब, तो फिर क्या कारण था, जो वह सुबह सुबह बिना अपॉइंटमेंट के जोर जबरदस्ति करके, मुख्यमंत्री आवास के अंदर भुस मैठ गई और CM से मिनने के लिए जबरदस्तिक करनी, तब CM रेजिदेंस के स्टाफ ने विभव कुमार जी को फोन किया, 10-15 मिनट बाद विभव कुमार जी आया, उन्होंने स्वाती मालिवार जी को ड्राइं गूब में बताया, कि आज मुख्यमंत्री जी अवेलिबल नही है, वो मिल नहीं पाएंगे, उसके बाद स्वाती मालिवार जी ने विभव कुमार जी से उची आवाज में बहस करनी शुरू कर दी, उन्होंने कोशिश करी कि वो ड्राइंग रूम से निकल कर घर के अंदर के हिस्सों में जाने की कोशिश करे, विभव कुमार जी उनके सा स्वाती मालिवार जी को अंदर नहीं जाने दिया, फिर विभव कुमार जी बाहर आए और उन्होंने CEM Office के Security स्टाफ को बुलाया और उनको कहा कि वो स्वाती मालिवार जी को बाहर एस्पॉट करें।